एक बुरा सपना या फिर एक बुरा दिन। एक बुरा सपना या बुरा दिन से ज्यादा आज का दिन नरेंद्र मोदी स्टेडियम में भारतीय टीम के लिए नहीं रहा, क्योंकि एक ऐसा टूर्नामेंट जहां पर आप लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, एक ऐसा टूर्नामेंट जहां पर आपको कोई नहीं हरा पाया। फाइनल में आप हार गए ऑस्ट्रेलिया से। ऑस्ट्रेलिया को आपने अपने पहले मुकाबले में हराया। सीधे तौर पर अनुभव ऑस्ट्रेलिया के पास फाइनल खेलने का ज्यादा था, लेकिन आपकी बल्लेबाजी, आपकी गेंदबाजी में भी कोई कमजोरी नहीं थी। पूरे टूर्नामेंट में आपने वो चीजें साबित की। पर आज जब आपको बल्लेबाजी के लिए आना था, जब आपको बल्लेबाजी करनी थी, तो आपकी बल्लेबाजी में वो धार नजर नहीं आई। आपके सलामी बल्लेबाज वो कुछ नहीं कर सके जिसके लिए आप पहले बल्लेबाजी कर रहे थे, जिसके लिए आपको एक बड़ा पहाड़ सा लक्ष्य बनाना था, वो लक्ष्य आप नहीं बना पाए क्योंकि आपके बल्लेबाजों ने साबित नहीं किया कि आपकी क्लास क्या है, आपका कौशल क्या है। सीधे तौर पर भारतीय बल्लेबाजी फ्लॉप साबित हुई। वो बल्लेबाजी जो कि बड़े टूर्नामेंट्स में, बड़े मैचेस में फ्लॉप साबित होती है, एक बार फिर से टिपिकल बैटिंग ऑर्डर नजर आया भारतीय टीम का। वो बैटिंग ऑर्डर नजर आया जो कि नॉकआउट्स में परेशान नजर आता है। नॉकआउट्स में कहीं ना कहीं उसमें वो दमखम नजर ही नहीं आता। आपके एक दो खिलाड़ी भी अच्छा नहीं खेल रहे, आप एक बड़े स्कोर को बनाने की वो क्षमता नहीं रख पा रहे। ये सारी चीजें देखने को मिली। भारतीय टीम ये मुकाबला गंवा चुकी है और गंवा चुकी है अपना विश्व विजेता बनने का खिताब। लेकिन इन सब के बीच वायरल है Rohit Sharma का वो स्टेप, जब वो मैच हारने के बाद दौड़ते हुए या मुंह दबाए हुए उदासी के साथ, कहीं ना कहीं आंखें नम थी और दौड़ते हुए ड्रेसिंग रूम में जाए थे। वो तस्वीरें बहुत वायरल है। वो स्टेप्स, वो सीढ़ियां शायद इस तरह तो Rohit Sharma नहीं चढ़ना चाहते थे और पूरा देश, पूरे वो एक सौ तीस हजार के फैंस नहीं देखना चाहते थे। Rohit Sharma का वो विजुअल, Rohit Sharma की वो तस्वीरें 2019 में भी आई थी जब वो सर पर हाथ रखकर मायूस नजर आए थे, लगभग रो ही रहे थे। आज ये सीढ़ियां वायरल है। ये सीढ़ियां इसलिए वायरल है क्योंकि ये सीढ़ियां Rohit Sharma इस तरह नहीं चढ़ना चाहते थे, फैंस नहीं देखना चाहते थे। ये फाइनल मुकाबला, ये नरेंद्र मोदी का स्टेडियम इसकी गवाही नहीं देना चाहता था। लेकिन यही मंजूर था भारतीय टीम की किस्मत को, भारतीय टीम के कौशल को शायद यही विराम मिलना था इस टूर्नामेंट के लिए। और ये खिताब छठी बार ऑस्ट्रेलिया को उठाना था, ऑस्ट्रेलिया ने उठा के दिखाया, एक बार साबित कर दिया फिर से वैश्विक पटल पे कि हमसे ऊपर वर्ल्ड कप में कोई नहीं है। इस आईसीसी टूर्नामेंट में हमारा वर्चस्व, हमारी दावेदारी, हमारा डोमिनेशन यूं ही बना हुआ नहीं है। छह बार आप सोच लीजिए, छह के बाद भारत ने दो बार कप उठाया है, वेस्ट इंडीज ने दो बार कप उठाया है। आप छह के बाद सीधे दो पे आते हैं, बीच में मतलब आपकी जो खाई है ना वो बहुत बड़ी है। ऑस्ट्रेलिया को सच में फाइनल में, सेमीफाइनल्स में टक्कर देना बेहद मुश्किल है और इसका जीता जागता एग्जाम्पल बन गया ये भारतीय खेमा, ये भारतीय टीम, जिन्होंने लगातार 10 मैचेस जीतने के बाद अपने 11वें मैच में ऑस्ट्रेलिया से मुंह की खाई है, जो कभी ये देश नहीं देखना चाहता था, कभी Rohit Sharma नहीं देखना चाहते थे। मैच के बाद वो मोहम्मद सिराज हो, Virat Kohli हो, Rohit Sharma हो, ये तीनों चारों खिलाड़ी, केएल राहुल को भी हम यहाँ जोड़ना चाहेंगे, बेहद निराश नजर आए, बेहद नाराज नजर आए खुद से, टीम की परफॉर्मेंस से कहीं ना कहीं आंखें नम थी, आंखों में वो आंसू थे जो शायद आज नहीं होने चाहिए थे, जो शायद आज की तस्वीरें कुछ और भी हो सकती थी, पर प्रदर्शन टीम का ऐसा ही रहा। ये तस्वीरें वायरल हुई। Rohit Sharma का ये सीडी स्टेप कभी नहीं भुलाया जा सकेगा। फैंस के बीच से निकलते हुए जिस तरह से वे दौड़ते हुए ड्रेसिंग रूम की तरफ चले गए, आज एक इतिहास बन गया अपने आप में। ये कड़वा इतिहास है, कड़वा इतिहास के साथ कड़वा अध्याय भी है, लेकिन टीम इंडिया को ये झेलना पड़ेगा, ये देखना पड़ेगा कम से कम अगले पाँच सालों तक तो, जब तक टीम इंडिया प्रबल दावेदारी प्रस्तुत नहीं करती, एक कप नहीं उठा लेती ICC ODI cricket world cup 2027 जबकि होना है अब। ये सारी चीज़ें सिर्फ इंतज़ार की है, ये सारी चीज़ें सिर्फ उम्मीदों की हैं कि क्या भारतीय टीम ऐसा कुछ दोबारा कर पाती है या नहीं। चलिए, क्रिकेट से जुड़ी तमाम बड़ी अपडेट्स आपको Oneindia Hindi पर देते रहेंगे। आपके साथ मैं था मुकुंद, बने रहिए Oneindia Hindi के साथ। शुक्रिया।